गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल ugc net पर। और आज मैं आपके लिए यहाँ पर करंट अफेयर से जुड़े हुए जो भी इम्पोर्टेंट बनते थे वो सभी क्वेश्चन मैं लेके आऊँ। तो दोस्तों, जिन्होंने भी अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले जाइए और सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, हमने आपके लिए यहाँ पर WhatsApp Group जो कि यूजीसी पेपर फर्स्ट से यहाँ पर जो भी नोटिफिकेशन, जो भी अपडेट्स आएंगे, जो नए, वो सभी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो दोस्तों, जिन्होंने भी अब तक हमारे WhatsApp Group को ज्वाइन नहीं किया है तो आप इसे ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं और Instagram पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इन सब के लिंक आपको नीचे मेंशन किए गए हैं। इसके अलावा हमारी Website है W W dot U G C net dot com. यहाँ पर जो भी आपकी जो वीडियोस आएंगी हमारी, चाहे करंट अफेयर हो चाहे कंप्यूटर हो, उन सब की पीडीएफ आपको यहाँ पर बिल्कुल एकदम फ्री मिलेगी। यहाँ पर आपको कोई कॉस्ट नहीं देना पड़ेगा। तो W W dot U G C net dot com यहाँ पर जाइए, यहाँ से पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अब हमारा जो फिलर फॉर्म ऐप्स है वो बहुत ही जल्दी आपके लिए यहाँ पर लॉन्च होने वाला है। बहुत ही जल्दी आप लोगों के बीच में आने वाला है। प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बिल्कुल फ्री रहने वाला है। इसका आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, जिसमें कि आपकी मॉक टेस्ट जो रहेंगे वो बिल्कुल फ्री रहेंगे, फ्री नोट्स रहेंगे, लाइव क्लासेज आपको यहाँ पर मिलेगी, पाँच हज़ार plus M S Q plus P Y Q questions आपको और फ्री ई बुक्स, यानी कि सब कुछ अब आपको एक ही ऐप्स में मिलने वाला है, जो कि बिल्कुल फ्री रहने वाला है। तो जब भी ऐप्स आता है आप इसे डाउनलोड कीजिए और रजिस्ट्रेशन ज़रूर कीजिएगा। बढ़ते हमारे क्वेश्चंस की तरफ, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो कि इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं आपके हर कंपटीशन एग्जाम में, क्योंकि करंट अफेयर हर कंपटीशन एग्जाम में आपके लिए यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं कि पहला क्वेश्चन हमारा कि सरकार ने विवाद से विश्वास के तहत भुगतान करने की समय सीमा बढ़ा दी गई है, नई समय सीमा क्या है? तो सरकार ने विवाद से विश्वास की ओर के तहत भुगतान करने की जो समय सीमा थी उसको बढ़ा दी है। अब नई समय सीमा क्या है? Government has extend the deadline to make payment under the Vivad se Vishwas. What is the new deadline? Option A तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, ऑप्शन बी तीस जून दो हज़ार इक्कीस, ऑप्शन सी इकतीस मई दो हज़ार इक्कीस या ऑप्शन डी इकतीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी तीस जून दो हज़ार इक्कीस। सरकार ने एक बार फिर महामारी के कारण करदाताओं को राहत देने के लिए प्रत्यक्ष कर विवाद निपटान योजना विवाद से विश्वास के तहत भुगतान करने की समय सीमा 30 जून 2021 तक बढ़ा दी है। The government has once again extend the deadline for making payment under the direct tax dispute settlement scheme Vivad se Vishwas by two month till June 30, 2021 to provide relief to the tax payers facing hardship amid the pandemic. Next है कि द वरुण 2021 किस देश की नौसेना के साथ भारतीय नौसेना के बीच आयोजित द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास का उन्नीसवां संस्करण है। तो वरुण 2021 किस देश की नौसेना के साथ यहाँ पर ये जो द्विपक्षीय नौसेना अभ्यास किया जा रहा है जो कि उन्नीसवां संस्करण है, तो किस सेना के साथ यहाँ पर किस देश की सेना के साथ ये द्विपक्षीय अभ्यास जो किया जा रहा है। The Varun 2021 is the 19th edition of the bilateral navy exercise conducted between the Indian Navy with the navies of which country? Option A France, option B रूस, option C Singapore, option D Sri Lanka. इसका राइट आंसर का ऑप्शन है फ्रांस। भारतीय और फ्रांसीसी नौसेना द्विपक्षीय अभ्यास यूएन वरुणा 2021 25 से 27 अप्रैल 2021 तक अरब सागर में आयोजित किया जाएगा। The Indian and France Navy bilateral exercise Varuna 2021 will be conducted in the Arabian Sea from 25 to 27 April 2021. Next है कि पीएम नरेंद्र मोदी ने 24 अप्रैल 2021 को देश भर में ग्रामीण आबादी को ई संपत्ति कार्ड वितरित करने के लिए एक योजना शुरू की है। इस योजना का नाम बताइए। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने 24 अप्रैल 2021 को देश भर में जो ग्रामीण आबादी है उसमें ई संपत्ति कार्ड वितरित करने के लिए एक योजना शुरू की है। इस योजना का क्या नाम है? PM Narendra Modi launch a scheme for distribution of e property card to rural population across the country on April 24, 2021. Name the scheme. Option A Kaushal, option B Adarsh Gram, option C Samriddhi, option D Svamitva. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी स्वामित्व। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 24 अप्रैल 2021 को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ई संपत्ति कार्ड के वितरण की शुरुआत की। Prime Minister Shri Narendra Modi launch the distribution of e property card under the Svamitva scheme on National Panchayati Raj Day on April 24, 2021 through video conferencing. Next है कि वर्ष का कौन सा दिन विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है?
Which day of the year is commemorated as the World Malaria Day? तो विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है तेईस अप्रैल, ऑप्शन बी चौबीस अप्रैल, ऑप्शन सी पच्चीस अप्रैल या ऑप्शन डी छब्बीस अप्रैल। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पच्चीस अप्रैल। विश्व मलेरिया दिवस प्रत्येक वर्ष 25 अप्रैल को दुनिया भर में मनाया जाता है ताकि मलेरिया को नियंत्रित करने के लिए दुनिया भर में लोगों के प्रयासों को मान्यता दी जा सके। The World Malaria Day is observed globally on 25 April each year to recognize the effort to the people worldwide to control malaria. Next question है कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर का नाम भारत में बैंकिंग सुधारों के जनक के रूप में माना जाता है, जिनका हाल ही में निधन हो गया। तो भारत में बैंकिंग सुधारों के जनक किन्हें कहा गया है जिनका कि हाल में निधन हो गया है? तो name of the former governor of RBI considered as the father of banking reform in India who has passed away recently. Option है Shri Rangarajan, option B M Narasimham, option C S Venkataraman, option D Y V Reddy. इसका राइट आंसर है कि भारत में जो बैंकिंग सुधार सुधारों के जनक किसे कहा जाता है या जिनका कि हाल ही में निधन हो गया, जो कि आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे, वह हैं एम नरसिम्हम। भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर एम नरसिम्हम, जिन्हें भारत में बैंकिंग सुधारों का जनक माना जाता था, कोविड से नाइन्टीन से संबंधित बीमारी के कारण निधन हो गया। वह चौरानवे वर्ष के थे। The former governor of Reserve Bank of India M Narasimham, who has considered as the father of banking reform in India, has passed away due to COVID nineteen related illness. He was ninety four. Next है कि संयुक्त राष्ट्र मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो संयुक्त राष्ट्र मान्यता प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस कब मनाया जाता है? The United Nations recognise International Delegates Day is observe on which day? Option है पच्चीस अप्रैल, ऑप्शन बी अप्रैल का अंतिम रविवार, ऑप्शन सी छब्बीस अप्रैल, ऑप्शन डी अप्रैल का अंतिम शनिवार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। युद्ध और संघर्ष को रोकने और बातचीत और सहयोग से शांतिपूर्ण और समृद्ध समाजों का मार्ग प्रशस्त करने के लिए संयुक्त राष्ट्र में सदस्य देशों के प्रतिनिधि और प्रतिनिधियों की भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस मनाया जाता है, विशेष रूप से सबसे कठिन समय के दौरान। The International Delegates Day is observed on April 25 to raise awareness of the role of representatives and delegate of the member states to the United Nations in preventing war and conflict and paving the way of peaceful and prosperous societies through dialogues and collaboration, particularly during the most difficult of time.
नेक्स्ट है कि न्यायमूर्ति नथालपति वेंकट रमन ने हाल ही में भारत के चीफ जस्टिस के रूप में शपथ ली है। तो चीफ जस्टिस के रूप में यहाँ पर शपथ लिए न्यायमूर्ति नथालपति वेंकट रमन, जो कि भारत के कौन से चीफ जस्टिस यहाँ पर वो बने हैं। Justice Nuthalapati Venkata Ramana has been sworn in as the chief justice of India recently. तो कौन से नंबर के यहाँ पर अब वो चीफ जस्टिस बने हैं जिन्होंने न्यायमूर्ति नथालपति वेंकट रमन, जिन्होंने चीफ जस्टिस के अभी हाल ही में शपथ ली है। तो ऑप्शन है चालीसवें, ऑप्शन बी छत्तीस, ऑप्शन सी बावन, ऑप्शन डी अड़तालीस। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी अड़तालीस। न्यायमूर्ति नथल नथमलपति वेंकटरमन ने चौबीस अप्रैल 2021 को भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। Justice Nuthalapati Nuthalapati Venkataraman was sworn in as the forty eight chief justice of India on April 24, 2021। विवाद से विश्वास किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? विवाद से विश्वास किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? द विवाद से विश्वास is launch by the ministry. Option है ministry of health and family welfare, option B ministry of education, option C ministry of finance, option D ministry of agriculture. स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन बी शिक्षा मंत्रालय, ऑप्शन सी वित्त मंत्रालय, ऑप्शन डी कृषि मंत्रालय। इसका राइट आंसर होगा वित्त मंत्रालय। नेक्स्ट है कि विश्व मलेरिया दिवस 2021 का विषय क्या है? What is the theme of world malaria day 2021? तो विश्व मलेरिया दिवस 2021 का जो विषय क्या है? ऑप्शन है शून्य मलेरिया लक्ष्य तक पहुंचाना, ऑप्शन बी शून्य मलेरिया मेरे साथ शुरू होता है, ऑप्शन सी मलेरिया को मात देने के लिए तैयार, ऑप्शन डी भविष्य में निवेश करें मलेरिया को हराए। तो विश्व मलेरिया दिवस 2021 का विषय था ऑप्शन ए शून्य मलेरिया लक्ष्य तक पहुंचाना। नेक्स्ट है कि द्विपक्षीय अभ्यास वरुणा 2021 किस स्थान पर आयोजित किया जा रहा है? तो द्विपक्षीय अभ्यास वरुणा 2021 किस स्थान पर आयोजित किया जा रहा है? The bilateral exercise Varuna 2021 is being held in which place? Option है आर्कटिक महासागर, ऑप्शन बी हिंद महासागर, ऑप्शन सी अरब सागर, ऑप्शन डी अंडमान सागर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अरब सागर। भारतीय और फ्रांसीसी नौसेना द्विपक्षीय अभ्यास वरुण 2021 का उन्नीसवां संस्करण पच्चीस से पच्चीस से सत्ताईस अप्रैल 2021 तक अरब सागर में चलाया जाएगा। The nineteenth edition of Indian and French Navy bilateral exercise Varuna 2021 will be conducted in the Arabian Sea from 25 to 27 April.
2021। धन्यवाद दोस्तों। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।